का समय था, गुरू अपने सभी सिश्यों को बुलाते हैं और कहते हैं, कल सुबह सब लोग नदी में स्थान करने के बाद तुरंत हमारी कुटिया के सामने उपस्थित हो जाना, सभी सिश्य से हैरान रह जाते हैं, कि हम लोगों ने कुछ गल्ती की है क्या, लेकिन उपस्थित सियह कहते हैं, कि हो सकता है कि गुरू जी कल सुबह कुछ अच्छी बाद बताने वाले हैं, सब लोग रात को सही समय पर सो जाते हैं, और सुबह उड़ कर सभी लोग नदी में स्नान करने के बाद, वापस गुरू जी की सामने उपस्थित हो जाते हैं गुरु कहते हैं आज हम तुम सब को चुप रहने के फायदे के बारे में बताऊंगा गुरु कहते हैं दस मौकी जहां पर चुप रहने से होता है लाप और बोलने से नुकसान गुरु कहते हैं अगर आप इन दस मौकों पर सांत हो गए यानि मौन हो गए तो आप जो चाहेंगे वही मिल जाएगा आपकी जिंदगी में चमतकारिक बतलाव शुरू हो जाएगे जरूरत से ज़्यादा बोलना या चुप रहना दोनों ही अच्छी बात नहीं है जैसे जरूरत से ज़्यादा बारिस हो जाना या फिर धूप दोनों ही दिक्कत देती है उसी तरह अनावस्यक बोलने से भी काफी नुकसान होता है गुरू कहते हैं कि पहला ऐसा मोका जहाँ पर विक्ति को चुप रहना चाहिए बिना तथ्य के ना बोले गुरू ने कहा अगर आपके पास कोई तथ्य नहीं है तो वहाँ चुप रहने में ही बलाई है चुप बैटने से दिमाग में नई कोशकाओं का निर्माण होता है और इससे ज्यान की विर्थी होती है बोलने में भलाई वही है जहां आपको किसी चीज के बारे में पूरा ग्यान हो अगर आप बिना तत्की कहीं बोलते हैं या फिर बियोजा बोलते हैं तो आपका वहाँ मजाग भी बन सकता है अगर आपके पास परियाब तो जादकारी नहीं है ऐसी जगह पर बोलने से आपका मजाग भी आपसूप लगेगा इसलिए ऐसी जगह पर सांती ही रहो जहां तुम्हें पता ना हो कि हमें क्या बोलना है क्या नहीं कई बार कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हर जगा अपनी उपस्तित बताने लगते हैं उन्हें पता नहीं होता है कि हमें क्या बोलना है लेकिन फिर भी बोलते जाते हैं और फिर बाद में दूसरे लोग उनके जाने के बाद उनका मजाक भी उडाते हैं तो जब तक आपको उस तत्य के बारे में अच्छा ग्यान नहीं है उसके बारे में पता नहीं है तो वहां चुप रहना ही ज़्यादा समझदारी है गुरू ने कहा दूसरा ऐसा मौका जहां पर विक्त को चुप रहना चाहिए सब्दों से ना पहुंचे ठेस अगर आपके सब्द किसी को मांसिक ठेस पहुंचा रहे हैं तो वहां चुप हो जाना चाहिए कमजोर विक्त के बारे में कुछ भी बोल कर आप महान नहीं बन सकते हैं महान आप किसी कमजोर का सास देने में बनेंगे कई बार होता है कुछ लोग अपने से छोटे बिक्ति को बहला बुरा कहते रहते हैं सामने वाला इसान तो कचसे आपसे छोटा है वह आपको कुछ नहीं बोलेगा लेकिन आप उसकी नजरों में गिरते चले जाएंगे हो सकता है कि कल वह भी आपसे पद में बढ़ा हो जाए पद में आपसे जब वह बढ़ा हो जाएगा तो आज जो रवया आपको उसकी साथ है आने वाले समय में वह भी आपकी साथ वही करेगा आप किसी को नीचा दिखाकत बढ़ा नहीं बन सकते हैं बड़ा बनना है तो अपने से छोटे लोगों का इज़द भी करना सीखे और साथ ही साथ बड़े लोगों का भी सम्मान करना चाहिए लोगों को लगता है कि अगर वा अकड कर बोलेंगे और सामने वालों को नीचा गिराने की कोशिस करेंगे तो आप बड़े बन जाएंगे तो यह उन सब की भूल है बड़े होनी की बचाए आप उनकी नजरों में गिर्टे चले जाएंगे गुरू ने आगे कहा इसलिए सिस्यों तुम सब जब भी बोलना आदर भाव से बोलना ताकि तुम्हारी बात लोगों को अच्छी लगी बोलने में भाई, बहान, मादा-पिता, मित्र, इत्याल संबोधल सपनों का इस्तेमाल जरूर करना इससे तुम्हारी मान प्रतिष्ठा तो बढ़ेगी, साथी साथ लोगों की नजरों में तुम समलदार विक्ती बनते जाओगे गुरू ने आगे कहा तीसरा मौका जहाँ पर विक्ती को चुप रहने में ही बलाई है क्रोध या घिड़ा करने वाले लोग, जब कोई अपना या सगसंबंदी आप पर क्रोध कर रहा हूँ, आपका अपमान कर रहा हूँ तो आपको उस वक्त ही चुप रहना चाहिए, ताकि सामने वाले का गुबारा पूरी तरह से फट जाए आप ये दिसाही हैं, तो उससे कतई माफी न मागें, और चुप रहकर ही सही समय का इंतजार करें, वा खुद ही आपसे माफी माँग लेगा, जब उसे अपनी गल्दी का एहसास हो जाएगा गुरु आगे कहते हैं, कि अगर आपका कोई सगसंबंदी आप पर कुद कर रहा हो, और आप उस समय सांत हैं, तो या आदर सम्मान देने की निसानी होती है, इससे ना कोई छोटा होता है, और ना ही बड़ा, अगर आपको कुद आ रहा है, तो आप या तो वहां से किसी का आदर किये भी ना चले जाएं, या फिर चुप रहें, कुरुद करने से आपके रिस्ते खराब होंगे, कुरुद करने से हमेशा कुरुद करने वाली विक्ति काही पुरा होता है, गुरु आगे कहते हैं कि एक बार की बात है, एक साम जंगल से भागते हुए, किसी राजा क अस्तरगर में पहुँच गया, लोगों ने छेड़खानी की, तो वा बहुत ही गुस्सा हो गया, जिससे वा अस्तरगर में जो तलवार पड़ी हुई थी, उसी को लपेट कर कसने लगा, और धीरे धीरे उसका पूरा सरीर कट गया, या गुस्सा उसे खा गया, ठीक उसी प तरीका है कि आप प्रतिलिन ध्यान का प्यास करें, इससे आपके सरीर में जो हारोंस गुस्से को बढ़ावा देते हैं, वह सब तुम्हारे नेंदर में रहेंगे, जिससे तुम्हारा सरीर गुस्से पर आसाने से काबू पालेगा, लेकिन एक तरीका यह भी है, कि जब भी आपको गुस्सा आए, तो आप यह समझने का प्र्यास करो, कि क्या मेरा गुस्सा चाया जाया या नहीं? हमें वहाँ पर बोलना चाहिए कि नहीं? जब आप खुद इस बात का आँकलन लगा पाएंगे, तो आपको खुद पदा चल जाएगा, कि हमें गुस्सा करना के साथ काम लेना चाहिए, वहाँ पर आपको चुप रहना ही चाहिए, जहाँ पर उस मुद्दे से आपको कोई संबंद ना हो, अगर आपका किसी मुद्दे से कोई संबंद ना हो, तो वहाँ आपका चुप रहना बनता है, बिना किसी वज़ा, अगर आप दूसरे के अपना जगड़ा सांध करवाने के लिए तो ही आप वहाँ पर जाएं किसी की विक्ट का जिंदगी में दखल अंदाजी नहीं देनी चाहिए जब तक कि वह विक्ट आपको नहीं बुलाता है अपनी जगड़े को सांध करवाने के लिए उस लोग फाल्तु में दूसरे की वि मित्र को हाने न पहुचे, अगर आपके सब्द सामने वाले के परिवार या मित्रों की पर्तिष्ठा के बारे में बुरी जलग दिखा रहे हैं, तो वहां आपको चुप रहना चाहिए, किसी के परिवार या फिर मित्र के बारे में बुरा बोलने से केवल आप यह बुरे बने जो चीज आसानी से खत्म की जा सकती है, उसे अपने सब्दों से बढ़ाना करें, बिना चिलाए बात करने का प्रयास करते रहना चाहिए। मीठा फन लाएं। आपके सब्दों से आपके दोस्त को हानी नहीं पहुचने चाहिए। कभी कभी दोस्तों के साथ जब हम मजाग करते हैं, तो ध्यान रहे कि आपके सब्दों से किसी का आनादर ना हूँ। मजाग को भी हमेशा सब्दों के मायने में ही रखें। जहां किसी को सब्दों से चोट लगे, वहाँ चुप हो जाएं। ज्यादा बोलने से हमेशा नुकसान ही होता है। किसी और की प्रतिष्टा को अपने सब्दों के मात्यम से उसे हान ही नहीं पहुचाने चाहिए। यदि आपके सब्दों से किसी और की प्रतिष्टा को ठेस पहुच रही है, तो वहाँ आपको चुप हो जाना चाहिए। जब कोई विक्ति आपके सामने नहीं है, तो आप उस विक्ति के बारे में बुरे सब्द किसी तीसरे विक्ति के सामने ना बोले गुरु कहते हैं कि छटा मुकर जहां पर विक्ति को चुप रहना चाहिए जब कोई कर रहा हो किसी की बुराई जब कोई आदमी आपके सामने किसी तीसरे आदमी की बुराई कर रहा हो तब तुम ने कुछ कहा है तो नीति सास्त्र के अर्मसार जो अपने मोग को बंद रखता है और पुति से काम करता है वही इंसान समझदार होता है बिना जरूरत के बोलना किसी के बारे में किसी के बीच में बोलना या गलत बात है कभी कभी हमारे लिए वो दिवानी इसी में होती है कि हम अपना मुँ ऐसी जगह पर नहीं खोलना चाहिए गुरु आगे कहते हैं कि दस मौकर में सातों ऐसा मौका जहां पर विक्ति को चुप रहना चाहिए जब कोई नहीं समझे आपकी भावना यदि आपको लग रहा है कि कोई विक्ति आपकी भावना दुख या परिशानी को सब उसको वह समझे का प्रयास ही नहीं कर रहा है यह यह आपको थ्यान से उनी 아닌 पा रहा है तो ऐसे विक्ति के आप चुप की ही रहें क्योंकि ऐसे लोगों को आपकी भावना या दुख से कोई मतलब नहीं होता है ऐसे लोगों को अपना राज बताकर आप पस्तायेंगे इसलिए हर किसी को अपने मन की बात नहीं बताने चाहिए अगर आपको लग रहा है कि सामने वाला आपकी बात को नहीं समझ पा रहा है आपकी भावनाओं को नहीं समझ पा रहा है तो हाँ पर आपको नहीं बोलना चाहिए क्योंकि बात में आपका मजाक ही बन जाएगा जब आपको लगने लगे कि सामने वाला आपकी भावनाओं को ठीक तरीके से समझ रहा है, आप जो कह रहे हैं वह ठीक से सुन रहा है, तब ही आप उसे अपनी बात कहीं, गुरु कहते हैं कि आठवा मौका जहां पर आपको चुप रहना चाहिए, जब कोई इंसान अपना दुख परिशानी को आपको बता रहा है, तो इसका मतलब यह है कि वह आपको अपना समझ रहा है, ऐसे में तुरंती उसे समझ रहा है, चुप रहकर उसकी दुख या समझ रहा है, उसके दुख या समस्या को किसी और को न बताएं वह इसलिए नहीं बता रहा है कि आप उसकी समस्याओं का समधान कर देंगे वलिकि वह इसलिए भी बता रहा है कि सामने वाला उसकी बात को समझ रहा है कई बार बताने से दुख कम हो जाते हैं आपको अपना दुख इसलिए बता रहा होगा कि उसे लग रहा है कि आप उसकी बात को समझ रहे हैं दुख बाटने से गम हो जाता है इसलिए जब कोई विक्ती अपना दुख आप से विक्त करे तो आप चुप मार के उसकी बात को बहुत ही ध्यान से सुने ताकि उसके जहां पर आपको चुप रहना चाहिए जहां पर तुष्ट पक्रित के लोग रह रहे हूं और गाली कलोज कर रहे हूं तो आप वहां पर मत चाहिए ऐसी जगहों से आप चुप चाप निकल जाएं अर्थात अपनी प्रतिक्रिया दिये बिना आप गया बाली के लिम से किना वारा helps किर आपको सेसे को जोत मैं राली के लाउएं पर जोगी की जबा उपाईन से ठाह मत दोगी को चाहिए झाल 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 झाल